हिंद भारत, आपकी अपनी आवाज।
हेलो, हिंद भारत देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ सलोनी सरीन। आज आईपीएल का डबल हेडर मैच है, विराट और ऋषभ पंत के बीच होने वाला है। आईपीएल 2021 अपने आखिरी पड़ाव पर आ गया है। आज लीग के आखिरी दो मुकाबले खेले जाएंगे। तो भाई बैंगलोर की टीम को पिछले मुकाबले में हैदराबाद के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा था, तो वहीं दिल्ली की टीम ने अपना आखिरी मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ खेला था। ऋषभ पंत की कप्तानी में दिल्ली ने चेन्नई को मात दी थी और दोनों ही टीम्स प्लेऑफ में अपनी जगह जो है वो पक्की कर चुकी हैं। points table की बात करते हैं तो भाई आरसीबी अब तक तेरह मैच खेली है, जिसमें से आठ मैच जीती है और points table पर थर्ड पोजीशन पर है। तो वहीं आपकी डीसी भी तेरह मैच खेली है, ग्यारह मैच जीती है और दो मैच हारकर points table पर फर्स्ट पोजीशन पर है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि इस आईपीएल में डीसी का प्रदर्शन काफी अच्छा रहा है। हेड टू हेड मैचेस की बात कर लें तो भाई अब तक आरसीबी और डीसी छब्बीस मैच खेल चुकी हैं, जिसमें से आरसीबी पंद्रह बार जीती है, डीसी दस बार जीती है और एक बार इन दोनों टीम्स का मैच जो है वो टाई रहा था। टीम्स की बात करते हैं तो भाई points table से आपने अंदाजा लगा ही लिया होगा कि इस आईपीएल में डीसी का प्रदर्शन काफी अच्छा देखने को मिला। भले ही ऋषभ पंत और अय्यर का बल्ला कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाया, लेकिन फिर भी पंत ने अपनी टीम की जगह प्लेऑफ में पक्की कर ली है। तो भाई आरसीबी के दिग्गज बल्लेबाज एबी डिविलियर्स को दिल्ली के खिलाफ मैच में फॉर्म में वापसी करनी ही होगी। टीम को पहली बार आईपीएल चैंपियंस बनने के लिए एबी डिविलियर्स का फॉर्म में वापस आना बहुत ज्यादा जरूरी है टीम के लिए। प्लेऑफ के मैचों में अगर इन खिलाड़ियों के बल्ले से रन निकालने हैं तो बैंगलोर के चैंपियंस बनने की उम्मीद और बढ़ सकती है। भाई टीम के कैप्टन विराट कोहली को भी आखिरी मुकाबले में अपने बल्ले से कुछ खास प्रदर्शन करना ही होगा। तो वहीं ग्लेन मैक्सवेल आईपीएल के दूसरे फेज में कमाल के फॉर्म में है। उन्होंने इस सीजन में अब तक तेरह मैच खेले हैं और अपने बल्ले से चार सौ सैंतालीस रन निकाले हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ ये है कि लीग में बैंगलोर को टॉप टू में आने के लिए दिल्ली के खिलाफ बड़ी जीत हासिल ही करनी होगी। ऐसे में आज विराट की बोल्ट आर्मी को मैच में अपना सब कुछ झोंकना ही होगा। प्रेडिक्शन की बात कर लें तो भाई चौवन परसेंट चांसेस हैं कि आरसीबी जीतेगी और छियालीस परसेंट चांसेस हैं कि डीसी जीतेगी और दोनों ही टीम यही उम्मीद लगाएंगी कि आईपीएल का ये फेज जो है एक अच्छे नोट या एक अच्छी जीत के साथ खत्म करें। अब देखना ये होगा कि आज का मुकाबला कौन जीतेगा। तब तक के लिए आप जुड़े रहे मेरे साथ और देखते रहिए हिंद भारत। धन्यवाद।
देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हिंद भारत। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।